तो हेलो गाईस and welcome to our new video तो आज हम इस वीडियो में टेस्ट करने जा रहे हैं çek Хорошо, no giving you best versus camelyn oil pistols तो चल्हों सबसे पहले हम अपनी sheet को अपने साम में लिआते ह। हम आरी sheet तो मैंनी sheet को पहले से ही दो paths में divide कर लिया है क्योंकि इधर Cameline के हम टेस्ट करेंगे और हम इधर Domes के टेस्ट करेंगे तो सबसे पहले हम यहाँ पर अपनी masking tape लगा लेते हैं तो जैसे कि हमने अपनी masking tape लगा लिया है तो सबसे पहले हम कुछ shades चूज़ करेंगे लाइक primary red, orange and vermilion हुई तो सबसे पहले मैंने Domes के भी चूज़ कर लिया है यही तीन shades तो चलो अब इसको हटा दिते हैं सबसे पहले और अब हम अपनी start करते हैं सबसे पहले अब हम Cameline की shades जूज़ करेंगे सबसे पहले हम यह पर लगाएंगे वेर्मिलियन हुई मैं आपको बता हूँ guys कि यह जो Cameline की oil pistils है यह सिर्फ 70% smooth है तो बहुत time लग रहा है इसको करने में और बहुत मेहनत भी जा रही है तो सबसे पहले ऐसे कर दे जिस कलर की में बात करो तो कलर तो बहुत जादा अजीब से मतलब बहुत जादा अलग सा लग रहा है feeling जैसे डों समाती है वैसे नहीं आ रही तो अब मैं इसके आपको blending blending कर देशाता हूँ blending आप किसी भी चीज से कर सकते हैं जैसकि मैंने यह यह ले रखा यह आप तुशू पर से भी कर देशाता है और इसके blending में अच्छे से नहीं हो रहे है बहुत टाइट टाइट लग रहा है blending करने में और इसके रंग भी अच्छे से निखर कर नहीं आ रहे हैं हम देख सकते हैं यह है हमारे कैमलीन और थोड़े से में दुबार आपको दिखा देता हूँ यह बिल्कुल लाइट आ रहे हैं वीडियो में आप जैसे की देख सकते हैं और बहुत जादा मैनत लग रहा करने में और बिल्कुल भी बिल्कुल भी सूज नहीं है यह वाले कलर्स तो अब हम जाके फिर अभी हम डॉम्स के चैक करते हैं तोड़े यह बहुत जादा है यह बहुत जादा हंडर्ड परसेंट सॉफ्ट है यह बिल्कुल स्मूध है आप यह अपने किसी विल्कुल पासवाली शॉप से पर्चेस कर सकते आप इसको यह कैसे मिल जाएंगे डॉम्स और कैमलीन के लेकिन अगर आपको तो आपको ओनलाइन मंगाना पड़ेगा क्योंकि आपके पासवाली स्टेशनरी पर नहीं मिल पाएंगे यह देखो अब आप यह बिल्कुल ब्राइट कलर से हैं बिल्कुल बैट कलर से हैं और यहां पर इसके ब्लैंडिंग करके देख लेते हैं ब्लैंडिंग भी बहुत बैस्ट हो रही है बिल्कुल उसके तरह नहीं हो रही बिल्कुल लाइट हैंड से कर रहा हूं और मैं इसकी ब्लैंडिंग बिल्कुल अच्छे से हो रही है और यहां पर कलर भी मिक्सिंग बहुत अच्छे से हो रही है सब्सक्राइब करेंगे और अब यहां पर आतिया और पेस्टेल्स की तो यह वन सेवन्टी के फिफ्टी शेड्स लेकिन इसमें बिल्कुल स्मूथ नहीं यह तो मेरे साब से मैं इसको प्रैफर नहीं करूंगा आपको लेना है तो आप डूम्स के लिए जगर बेंगनर है तो क्योंकि बिगनर के लिए बैस्ट डॉम्स के और बिल्कुल सही प्राइज में यह वन फिफ्टी में 25 25 शेड्स है और इसके साथ यह इसको शॉपनर और यह भी मिलेगा तो मैं से कुछ और ब्लैंडिंग दिखाता हूं मैं आपको ब्लैक कलर की इसकी ब्लैंडिंग दिखात तो यह बिल्कुल ब्राइट और लाइट कलर से हैं और यह आपको पास वाली शॉप से परचेस कर सकते हों इनका बजट भी बजट भी सही है तो अब हम इनको ब्लैंड करके देखते हैं यह है कैमलीं कलर्स ब्लैंड होने बाद इसका पूरा कलर उतर गया और पिछे से आण्ड हो रहा है कि अब आप फ्रिक फूद देख सकते हैं इसमें और इसमें क्या फर्क है मेरे साब कर दो आपको यह कलर से स्व्रेयों नहीं लोगते है अधर विडियों डेख सकते हैं अगर उस्वीडिओ फेन्द है तो स्बिडों कर ये और हमारी चैनल को बईटरो बाइब झाल को बाइब बाइबस